पाथिस्तान के खिलाडी बाबर आजम ने अब उस जगह पर अपना कबजा जमालिया है और विराट कोली को दूसरे पाइदान पर खिसका दिया है पूरी रैंकिंग जानेंगे अभिशेक के साथ बिल्कुल अधिती दिल्चस्प बात यह है कि इन दोनों खिलाडियों की आपस में बड़ी तुल्ला होती है दोनों ही खिलाडियों की फैन लेकिन अभी हाली में दक्षिन अफरिका के खिलाब जो सिरी चल रही है उसमें शांदार बनले बाजी करी है इस खिलाडी ने बाबाराजम ने और अपने शांदार बनले बाजी की बदौलत विराट कोली को बाबाराजम ने पीछे छोड़ दिया है वर्ले रैंकिंग में और यह देखिए कि पहले पायदान पर अब दुनिया के नमबर एक वल्डे खिलारी बाबाराजम बन चुकी है यह बड़ी उपलब्दी है बाबाराजम के लिए और पाकिस्तान क्रिकेट के लिए में कहना चाहूंगा क्योंकि उन्होंने सिरी जीती जीती रैंकिंग भी ज बाबाराजम के लिए अगर मैं पहले पायदान की बात करूं तो बाबाराजम पहले पायदान पर है उनकी जो रैंकिंग है 865 रैंकिंग है और वो पहले पायदान पर विरात कोली 857 रेटिंग के साथ दूसरे पायदान पर है मतलब दोनों के बीच में आठ अंकों का फर्क तो आठ हंकों का फर्क काफी होता है और दोनों के बीच में आठ हंकों के फर्क की बदॉलत बाबारादम नंबर एक हो चुके हैं और विरात कोली नंबर दो पर हो चुके हैं तो वहीं इस रैंकिंग में न्यूजिलांड के रोश टेलर चौथे पायदान पर हैं और और वंडे सीरीज खेलेगा तो उसके में देखना होगा कि क्या विरात कोली का प्रज़न किस तरह कर रहता है क्योंकि विरात कोली ने पिछले एक साल से शतक नहीं लगाया है ये बड़ी परेशानी वाली बातों इसी वज़े से शायद वो रैंकिंग में पीछे भी गए हैं औ विरात कोली को अच्छा प्रज़न करना पड़ेगा वंडे में आने वाले वंडे मैचों में वैसे मुझे उम्मीद है कि आने वाली वंडे सीरीज होगी उसमें सायद विरात कोली अपनी रैंकिंग में सुधार कर लेंगे और सायद दोबारा नंबा एक की पोशिशन पर आ जिलती वह हमने हाल ही में दक्षन अफरेका के खिलाफ देखी और जिस तरह से वहां खेलते हैं मुझे उमीद है कि कुछ ताइम तो पहली पोशिशन पर टिके रहने वाले थे और वापस उस पोशिशन पर आने के लिए विरात कोली को कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी आप व वीडियो कैसी लगी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए वीडियो के लाइक कीजिए और स्पोर्ट सार को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू